Hey guys, इसमें कुछ doubt नहीं है कि Minecraft के millions of fans हैं और इसकी modding community भी काफी ज्यादा बड़ी है बहुत से लोग Minecraft को ही mod करके इसको और भी बहतर बनाते हैं बट बहुत सारी लोग ऐसे भी हैं जो Minecraft को ही recreate करने का try करते हैं Yes guys, आपने सही सोचा हम इस वीडियो में बात करेंगे उनकुछ top 5 more Minecraft clones के बारे में जो शायद मैंने अपनी इससे पहली वाली वीडियो में miss कर दिया हो और हाँ, अगर आप नहीं जानते हैं तो मैंने इस वीडियो का part 1 भी बना रखा है जिसमें मैंने top 5 Minecraft clones के बारे में बात की थी और आप सबकी कमेंट्स देखने के बाद मुझे ये रियलाइज हुआ कि यार मैंने और भी कितने सारे Minecraft clones को miss कर दिये हैं और आप सबको उसकी knowledge थी, वाओ, I like it आपके इतने सारे wishes के बाद और उस वीडियो पे एक अच्छे response के बाद मैं फिर से एक वीडियो लाया हूँ जहां पे मैं फिर से आपको उनकुछ top 5 more Minecraft clones के बारे में बताऊंगा जो आपको शायद काफी interesting लगें अब गाइस without wasting any more time, let's begin नमर 5, Terasology Guys, Terasology शायद इस list का most beautiful Minecraft clone है Like इसके shaders and god rays, यह सब कुछ कितने ज़्यादा beautiful दिखाई दे रहे हैं, right इस game के detailing भी काफी ज़्यादा अच्छी है Like shadows, graphics, shaders and whatnot और guys, इस game की खास बात यह है कि इतनी beautiful graphic आपको by default मिल रही है आपको बाहर से को shaders pack डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है और इसमें multiplayer support भी मिलता है आपको Plus, Terasology में आपके पास different type of gameplay mechanism भी है Of course, Terasology Java based system में ही develop किया गया है Number 4, True Craft और guys, most probably, True Craft, Minecraft के सबसे नस्दीक और सबसे ज़्यादा similar दिखने वाला game है और इसे Minecraft के clone के जगा Minecraft का implementation भी कहा जाता है सिर्फ इतना ही नहीं ये game Minecraft के official servers को भी support करता है बट यहाँ पे कुछ तकलीफे भी आए इस game को develop करने में क्योंकि True Craft Minecraft के बहुत ही ज़्यादा close है तो इस game को काफी सारे copyright issues का भी सामना करना पड़ा था बट ऐसा कुछ हुआ नहीं क्योंकि True Craft C++ पे written है क्योंकि True Craft को एक open source engine से बनाया गया है प्लस ये MIT licensed है Number 3, Mind Test Yes guys, Mind Test Minecraft का pure alternative है अगर आप Minecraft किसी region से नहीं खेल सकते तो Mind Test अपकी भोक और प्यास दोनों को मिटाएगा Mind Test नाम भी Minecraft जैसा ही थोड़ा बहुत लग रहा है प्लस Mind Test भी एक Near Infinite World Block Sandbox गेम है Of course ये Multiplayer भी support करता है तो अगर आप Minecraft नहीं खेल सकते हैं तो आप Free में इस गेम को खेल सकते हैं वो भी Multiplayer बट एक बात तो कहनी पड़ेगी इस गेम ने भी एक अच्छा title hold कर रखा है इसमें भी आपको varieties of different type of terrains मिल जाएंगे जहां पर आप unlimited way में exploration कर सकते हो इस गेम को C++ में write किया गया है तो अफकोर्स ये open source है इस पे कोई भी copyright issue नहीं आया था and MindTest, Windows में, OS में, Linux और Android में भी चल सकता है तो अगर आपके पास PC नहीं है तो आप Android में इस गेम को बहुत अच्छे से enjoy कर सकते हैं नमबर 2, Craft वाव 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 Minecraft से माइन को हटा दिया सिर्फ craft रखा है चलिए ये भी सही Craft एक another open source voxel engine का Minecraft style गेम है इसमें आपको pantheon based multiplayer servers मिल जाएंगे and of course आप इन्हें try दे सकते हैं ये actually worth trying है और सिर्फ ऐसा ही नहीं कि ये Minecraft का clone है बट ये गेम Minecraft से कई वे में अच्छा भी है yes guys आपने सही सुना कई वे में अच्छा और वो आपको तब पराद चलेगा जब आप इस गेम को खेलेंगे but of course ये Minecraft से कई वे में अच्छा भी है तो कई वे में बुरा भी तो ये आप पर depend करता है आप इस alternative को खेलना चाते हैं कि नहीं but I prefer original Minecraft instead of this and guys अब हम finally उस गेम की बात करेंगे जो इस list के top number पे आप आया है and मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप सबको पराद चल चुका है कि top पे कौन आया होगा of course guys इस वीडियो के part 1 वाली वीडियो में आप सबने इतने सारे comment कि ए इस game के लिए कि मुझे इस game को top पे रखना ही पड़ा बिना किसी doubt कि ये game है Loki Craft Loki Craft एक android game है and ये एक ऐसा game है जिसमें आप build कर सकते हो destroy कर सकते हो blocks को और इस game में आप weapons भी ले सकते हो yes guys minecraft को एक next level पे ले गए हैं ये लोग इस game में आपको 100 से भी ज़्यादा blocks मिल जाएंगे and numerous item के access मिल जाएंगे हाला कि इस game को reviews बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं मिले हैं बट जिस तरीके से लोग इसे support करते हैं and इसको enjoy करते हैं उनके आगे reviews तो बिल्कुल matter ही नहीं करते हैं क्योंकि end में यही बात आती है कि आप किसी game को कितना enjoy करते हो and बिना किसी doubt के Loki Craft उसका एक बहुत ही अच्छा example है plus एक perfect clone भी I mean seriously Wither से लेके character models तक block से लेके world तक everything is just copied from Minecraft and बिना किसी doubt के Minecraft का top clone है जो deserve करता है इस list के top पे आने के लिए so guys मैं hope करता हूँ कि आपको यह video पसंद आई होगी अगर आपको यह video पसंद आई है तो मेरे channel को subscribe जरूर करें और हाँ video को like भी करें और हमारे discord server को भी आप join कर सकते हो link description के top पे मिल जाएगी यहाँ पे मैं बहुत जल्द giveaway करने वाला हूँ आँ guys करने वाला हूँ चिंता मत किजी अब finally thanks for watching this video